नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त महावीर Green Star चैनल से फिर आपके सामने लेकर आया हूं एक और अच्छी सी वीडियो। मेरी इस वीडियो को देखने से पहले मेरे Green Star चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन है उस पर क्लिक करें ताकि आप मेरे चैनल से जुड़ जाएं और जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की video BA final year six semester political science का ये क्वेश्चन है, ऑप्शनल टू international organization. इसका फर्स्ट यूनिट का क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की उत्पत्ति और विकास का वर्णन करो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम के अंदर हंड्रेड परसेंट आता है जरूर, तो मेरी इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना अकेले एक राष्ट्र या एकदम के प्रयास से नहीं हो पाई। इनके जन्म में काफ़ी समय लगा। सभी राष्ट्रों ने इसमें पूर्ण सहयोग दिया। विश्व के सभी भागों में किसी ऐसे अंतर्राष्ट्रीय संगठन का विचार जोर पकड़ने लगा था जो मानव जाति को सर्वनाश से बचा सके और भविष्य में युद्धों को रोक सके। इस उद्देश्य से 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध के समाप्त होने पर संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई, जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय शांति की स्थापना करना और ऐसे वातावरण की स्थापना करना था जिसमें राज्यों की आपसी सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक समस्याओं को शांतिपूर्ण ढंग से निपटाया जा सके और लोगों के अधिकारों और स्वतंत्रताओं को सुरक्षित रखा जा सके। अब आती है चार स्वतंत्रताओं की घोषणा। ये क्या थी? सबसे पहले कि दूसरे विश्व युद्ध के शुरू से ही विश्व की जनता लोकतंत्र राज्यों अथवा मित्र राष्ट्रों से यह मांग कर रही थी कि वे अपने युद्ध संबंधी उद्देश्य बताएं। तो इसमें चार स्वतंत्रताओं का भी वर्णन किया गया है था। नंबर एक, धार्मिक स्वतंत्रता, सेकंड, भय से मुक्ति, थर्ड, अभाव से मुक्ति और फोर्थ है भाषण देने और विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता। सेकंड पॉइंट, लंदन की घोषणा 12 जून 1941 में की गई थी कि 12 जून 1941 को मित्र राष्ट्रों New Zealand, Belgium, Britain, Canada, France, Australia आदि के प्रतिनिधियों ने लंदन में इकट्ठे हुए और उन्होंने घोषणा पर हस्ताक्षर यानी साइन किए और इस घोषणा के अनुसार यह निश्चय किया कि हस्ताक्षर करने वाले देश आपस में और अन्य स्वतंत्र राष्ट्रों के युद्ध और शांति संबंधी मामलों में मिलकर कार्य करेंगे। तीसरा है अटलांटिक चार्टर। इसमें क्या था? 14 अगस्त 1941 को अमेरिकन राष्ट्रपति रूजवेल्ट और ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल अटलांटिक महासागर में एक युद्धपोत पर मिले और दोनों ने आपसी विचार विमर्श के पश्चात अटलांटिक घोषणा द्वारा विश्व शांति की स्थापना के लिए कुछ सिद्धांतों की घोषणा की। बाद में सोवियत संघ ने भी इस चार्टर पर अपने हस्ताक्षर कर दिए और इस चार्टर को ही संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना में प्रथम पग माना जाता है। फोर्थ है संयुक्त राष्ट्र घोषणा 1942 कि जनवरी 1942 को 26 राष्ट्रों ने संयुक्त राष्ट्र संघ की घोषणा पर हस्ताक्षर किए। इस घोषणा में अटलांटिक चार्टर के सिद्धांतों को स्वीकार कर लिया गया। इसमें यह भी प्रतिज्ञा की गई कि घोषणा पर हस्ताक्षर करने वाली सरकारें कभी भी शत्रु देशों के साथ अलग से युद्ध विराम अथवा संधि नहीं करेगी। पांचवा है मास्को घोषणा 1943। कहते हैं 30 अक्टूबर 1943 को मास्को में अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, चीन इनके विदेश मंत्रियों का सम्मेलन हुआ, जिसमें उन्होंने अटलांटिक चार्टर के सिद्धांतों के आधार पर विश्व शांति और सुरक्षा को बनाए रखने के लिए अंतर्राष्ट्रीय संस्था की स्थापना पर जोर दिया। मास्को घोषणा वास्तविक रूप में अटलांटिक चार्टर से भी अधिक महत्वपूर्ण है। मास्को घोषणा में यह कहा गया है कि इस प्रकार के संगठन में शांति प्रिय सभी छोटे बड़े देश शामिल होंगे और यह संगठन सभी राज्यों की संभाव समानता के सिद्धांत पर आधारित होगा। वे विश्व में शांति एवं सुरक्षा स्थापित करके युद्ध में शत्रुओं के विरुद्ध संयुक्त रूप से कार्य करेंगे। मास्को घोषणा को भी संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना में महत्वपूर्ण कदम माना जाता है। अगर दोस्तों नोट्स अच्छे लगे हो तो आपको इसकी पीडीएफ भी मिल सकती है। आप मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज भेज के इसकी पूरी की पूरी पीडीएफ फाइल ले सकते हो। छठा पॉइंट है दोस्तों, तेहरान सम्मेलन नवंबर 1943 की 28 नवंबर 1943 को ईरान की राजधानी तेहरान में एक सम्मेलन हुआ। इस सम्मेलन में उन्होंने संयुक्त घोषणा की कि हम सभी निश्चय करते हैं कि युद्ध और शांति की स्थिति में एक दूसरे को सहयोग देंगे और सभी लोकतांत्रिक राष्ट्रों के शामिल होने पर स्वागत करेंगे। यह दूसरे विश्व युद्ध का पहला सम्मेलन था जिसमें तीन महाशक्तियों के अध्यक्ष पहली बार इकट्ठे उपस्थित हुए थे। सातवां है डम्बार्टन ओक्स सम्मेलन 1944। कहते हैं वाशिंगटन के डम्परटन ओक्स भवन में एक सम्मेलन का आयोजन किया गया जो दो भागों में संपन्न हुआ। पहला अमेरिका, इंग्लैंड और रूस के विदेश मंत्रियों ने भाग लिया और उसके दो महीने पश्चात स्टालिन, राष्ट्रपति रूजवेल्ट और प्रधानमंत्री चर्चिल मिले और उन्होंने विश्व शांति की स्थापना और उसको कायम रखने के लिए दृढ़ संकल्प प्रकट किया। बाद में चीन का प्रतिनिधि भी इसमें शामिल हुआ और इस सम्मेलन में सभी भावी अंतर्राष्ट्रीय संस्था की रचना, कार्यों और उसके मुख्य अंगों के बारे में रूपरेखा तैयार की गई। आठवां पॉइंट है याल्टा सम्मेलन 1945। यह सम्मेलन रूस के क्रीमिया प्रदेश के याल्टा नगर में फरवरी 1945 में हुआ। इस सम्मेलन में रूजवेल्ट, स्टालिन, चर्चिल ने भाग लिया। इस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र संघ के गठन, उसकी सदस्यता तथा प्रकृति आदि पर विचार किया गया। इस सम्मेलन में यह भी निर्णय किया गया कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के लिए 25 अप्रैल 1945 को अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नगर में एक संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन बुलाया जाएगा। नौवां है सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन 1945 कि याल्टा सम्मेलन में लिए गए निर्णय के अनुसार 25 अप्रैल 1945 में अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को शहर में राष्ट्रों का एक सम्मेलन बुलाया गया, जिसमें 50 देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इस समय देशों में, इन देशों में भारत भी शामिल था। इस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र संघ का चार्टर तैयार किया गया, जिस पर 26 जून 1945 तक 50 देशों के प्रतिनिधियों ने हस्ताक्षर कर दिए थे। 25 अक्टूबर, 24 अक्टूबर, सॉरी, 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ का चार्टर लागू कर दिया गया और अंत में यह दिन विश्व में संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्तमान में इनकी संख्या बढ़कर आज एक सौ तिरानवे देश हो गई है। तो दोस्तों, आज की वीडियो, आज का क्वेश्चन यहीं समाप्त होता है। मैं आशा करता हूं मेरे द्वारा बताया गया क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। अगर नोट्स इजी लगे हो, अच्छे लगे हो तो लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलें और चैनल को सबसे पहले तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन है उस पर क्लिक करें ताकि आपको इसका नोटिफिकेशन हमेशा के लिए आता रहे। और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए, पूरे सिक्स सेमेस्टर की पीडीएफ फाइल चाहिए, नोट्स चाहिए, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर जाकर मैसेज कर सकते हैं और मैं आपको उसकी पीडीएफ फाइल भेज दूंगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।